स्टुडेंस चलिए स्टार्ट करते हैं स्ट्रेट लाइन का एक्जांपल नमबर 13 देख लेते हैं क्या है एक्वेशन ओफ लाइन इस 3x-4y प्लस 10 इक्वल टू 0 हमें एक लाइन की एक्वेशन गीवन है वो क्या है 3x-4y प्लस 10 इक्वल टू 0 find its slope फर्स्ट पार्ट में हमें इसकी slope find out करनी है and x और y intercept और इस लाइन के x और y intercept हमें find out करने है अब intercept से मतलब क्या है यहाँ पे वो second part करते ठाइम मैं आपको समझाऊँगा ठीक है सबसे पहले देखते हैं हम इसका solution कैसे करेंगे हमें equation given है 3x-4y plus 10 equal to 0 अब आपके mind में आजाना चाहिए कि जब भी हम किसी equation की slope find out करते हैं तो क्या होता है y is equal to mx plus c की form में होनी चाहिए equation और ये m जो होता है x का coefficient ये क्या कहलता है हमारा slope of the equation ठीक है slope का मतलब आपको अच्छी से पता है introduction के अंदर समझा हुआ है कि कोई भी line किसी दूसरी line पे कितने angle से inclined है वो होती है slope तो यहाँ पे हमें क्या निकालना है y is equal to mx plus c तो y वाली term को एक तरफ रिखो without y वाली term को अब एक side ले जाओ minus का 4y is equal to यहाँ पे क्या होगा 3x है इस तरफ आ गया minus का 3x और minus का 10 clear यहाँ पे y की value निकालनी है y is equal to minus का 4 इस तरफ आ जाएगा minus का 3 by minus 4x minus का 10 by minus 4 तो y is equal to क्या हो गया minus से minus cancel 3 by 4x minus minus plus हो जाएगा 10 by 4 cut करेंगे तो यह क्या हो जाएगा बिटा 5 by 2 समझ में आ गई बात कुछ नहीं किया है हमने बस क्या किया है y वाली टर्म को एक तरफ बाकी टर्म को एक साइड ले गए minus 4 की यहाँ पे जरूर तिनी क्यों कि तो हमें y बनाना है minus 4 को निच्चे डिवाइड कर दिया minus से minus कट गया 3 by 4 बच गया minus minus plus 10 by 4 को 5 by 2 लिख सकते हैं अब इसको compare कर लो on compare y is equal to mx plus c से compare करो x का x से साथ comparison m is equal to क्या आ गया comparison करके 3 by 4 बस यह काम करना था हमें first part में first part का solution आपके पास आ चुका तो slope of the equation क्या आगी बच्चो 3 by 4 clear हो गया कोई दिक्कत के बात नहीं है अब चलो x and y intercept अब मान लो कोई भी graph होता है इस तरीके से तो यह जो line है वो x axis पे किस point पे cut कर रही है y axis पे किस point पे cut कर रही है यह points निकालना ही हमारे क्या होते हैं intercepts होते हैं तो वही हमने find out करने हैं तो देख लेते हैं कैसे निकालेंगे अब सबसे पहले हमें equation क्या गिवन है 3x minus 4y is equal to minus 10 और जो equation होती है intercept form की वो क्या होती है बिता x by a plus y by b is equal to 1 यही होती है न बच्चो ठीक है तो हमें क्या गरना है इस equation को इस form में लेके आना है और यह जो a और b होते हैं यह होते हैं हमारे intercept क्योंकि यहाँ पे जो point होते हैं a,0 और यह जो point होते हैं 0,b तो हमें a और b की value निकालनी है वही हमारे intercept हो जाएंगे अब यहाँ पे देखो right side में 1 है यहाँ पे right side में minus 10 है इसको 1 कैसे बनाएं minus 10 से divide करके अब इस side तो हमें अकेला divide नहीं कर सकता मुझे बोथ दोनों side करना पड़ेगा तो यहाँ पे क्या लिखेंगे divide by minus 10 तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 3x by minus 10 minus का 4y by minus 10 is equal to minus 10 by minus 10 समझवे आ गई बात minus 10 से minus 10 को cut गया तो यहाँ पे क्या बन गया 1 right side तो 1 आ गई अब यहाँ पे देखो मुझे x चाहिए numerator में y चाहिए numerator में तो इसको क्या लिख सकता हूँ मैं x by minus का 10 by 3 3 को निच्चे लिया है हमें यहाँ पे minus minus प्लस हो जाएगा यहाँ पे y by 10 by 4 लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता हूँ समझ में आगी बात इसको दोबारा से वैसे करेंगे तो यह 4 उपर चला देगा हमारा अब यहाँ पे देखो इसको compare करो इसके साथ on compare a की value क्या आई बच्चो minus का 10 by 3 b की value क्या आगी हमारे पास 10 by 4 इसको cut भी कर सकते हैं तो क्या आगया 5 by 2 यह हो गए हमारे पास intercept this is the answer simple था समझ में आगया होगा अगर समझ में आया है question तो वीडियो को जरूर like कीजिए comment करके बताइए मुझे क्योंकि मुझे भी confidence मिले कि मेरा समझाया हुआ आपको समझ में आ रहा है और ज्यादा से ज्यादा share जरूर करें नेक्सा क्लासीज को बस यह एक साप support कीजिए बाकी मेरे पे छोड़ दीजिए thank you students for watching नेक्सा क्लासीज